साथियों, एक बीज को यदि बिरिक्ष बनना है, तो उसे जमीन के अंदर जाना पड़ेगा, फूटना पड़ेगा, भिखरना पड़ेगा, दर्द सहना पड़ेगा, तभी वह एक बिरिक्ष का रूप ले सकता है एक पत्थर को यदि पर्तिमा बनना है, किसी मंदिर में सुसोवित होना है, तो छेनी हत्वरी का मार्क खाना पड़ेगा, दर्द सहना पड़ेगा, तूटना पड़ेगा